नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel exam learner में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश करेंट current affairs को पढ़ेंगे, जिसमें अगस्त 2019 से लेकर अगस्त 2020 तक के सभी उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर्स इसमें शामिल किए गए हैं, जो कि आपका यह महत्वपूर्ण वन लाइनर है, इसे आप लोग रट लीजिएगा। ये आपके आने वाले एग्जाम RO/ARO और UPPCS दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो है आपका वृंदावन बैठक 2021 का आयोजन किया जाएगा। तो 16 फरवरी से लेके 28 मार्च 2021 के मध्य वृंदावन बैठक 2021 का आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट है आपका 5 सितंबर 2020 को उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग DPIIT द्वारा जारी state business reform action plan ranking 2019 का चौथा संस्करण में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का इसमें द्वितीय स्थान है। वर्ष 2017-18 में बारहवां स्थान था उत्तर प्रदेश का। नेक्स्ट है आपका state business reform action plan ranking 2019 में प्रथम स्थान किसने प्राप्त किया? तो आंध्र प्रदेश ने। सेकेंड स्थान पर जो है आपका उत्तर प्रदेश है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में पोषण माह 2020 का आयोजन किया जा रहा है, तो यह 1 से 30 सितंबर 2020 के मध्य। नेक्स्ट आपका 24 अगस्त 2020 को सिडबी के स्वावलंबन केंद्र का ऑनलाइन शिलान्यास किया गया, कहाँ पर? तो लखनऊ में किया गया है। अगला क्वेश्चन आपका प्रवासी भारती विभाग उत्तर प्रदेश के एकीकृत वेब पोर्टल का शुभारंभ हुआ तो 24 अगस्त 2020 को। नेक्स्ट है आपका 10 अगस्त 2020 से प्रदेश के 11 जनपदों में शुभारंभ किया गया, तो राष्ट्रीय कृमि मुक्ति अभियान का शुभारंभ किया गया 10 अगस्त 2020 से प्रदेश के कितने जनपदों में? तो 11 जनपदों में। अगला क्वेश्चन आपका उत्तर प्रदेश में प्रथम इलेक्ट्रॉनिक्स सिटी की स्थापना की जाएगी, तो यह गौतम बुद्ध नगर में किया जाएगा। उत्तर प्रदेश का पहला इलेक्ट्रॉनिक सिटी कहाँ पर स्थापित सॉरी स्थापित किया जा रहा है? तो यह गौतम बुद्ध नगर में स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट आपका one cop one gangster operation शुरू किया गया, तो यह गाजियाबाद पुलिस द्वारा शुरू किया गया है वन कॉप वन गैंगस्टर अभियान। नेक्स्ट आपका कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए टीम 11 का गठन किया गया है, तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए टीम 11 का गठन किया गया है। नेक्स्ट है भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर द्वारा कोविड नाइन्टीन के पूल परीक्षण की अनुमति प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो यह आपका उत्तर प्रदेश बन गया है। नेक्स्ट है केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा उत्तर प्रदेश के इस हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा दिया गया है, तो यह है आपका कुशीनगर हवाई अड्डा।
नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के पहले गो अभ्यारण्य का शिलान्यास किया गया कहाँ पर? तो यह मिर्जापुर में किया गया है। उत्तर प्रदेश का पहला गो अभ्यारण्य का शिलान्यास मिर्जापुर में आपका किया गया है। नेक्स्ट है, अनुसूचित जाति के गरीब व्यक्तियों के सर्वांगीण विकास हेतु नवीन रोजगार छतरी योजना की शुरुआत की गई कब? तो 18 जुलाई 2020 को। अगला प्रश्न है आपका, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप में भारतीय टीम में चयनित होने वाली राधा यादव संबंधित हैं कहाँ से? तो यह जौनपुर से संबंधित हैं। नेक्स्ट है आपका, गरीब कल्याण रोजगार अभियान में उत्तर प्रदेश के चयनित जिले हैं तो हैं इकतीस जिले। गरीब कल्याण रोजगार अभियान में उत्तर प्रदेश के कितने जिले चयनित हैं? तो इकतीस जिले चयनित हैं, थर्टी वन। नेक्स्ट आपका, आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया, तो यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू किया गया है आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार कार्यक्रम। अगला प्रश्न आपका, जून 2020 में सेवा मित्र मोबाइल ऐप तैयार किया गया किसके द्वारा? तो यह श्रम विभाग उत्तर प्रदेश राज्य द्वारा तैयार किया गया है सेवा मित्र मोबाइल ऐप। नेक्स्ट आपका, जून 2020 में आभा आत्मनिर्भर भारत मोबाइल ऐप तैयार किया गया, तो यह कौशल विकास विभाग द्वारा तैयार किया गया है आभा आत्मनिर्भर भारत मोबाइल ऐप। नेक्स्ट आपका, प्रदेश की जनता को पुलिस की विभिन्न सेवाएं सरलता से उपलब्ध कराने हेतु तैयार किया गया मोबाइल ऐप कौन सा है? तो यह है आपका यूपी कॉप। और अगला प्रश्न है आपका, उत्तर प्रदेश गोवध निवारण संशोधन अध्यादेश 2020 को मंजूरी प्रदान की गई, तो यह आपका 9 जून 2020 को मंजूरी दी गई। नेक्स्ट है, 14 मई 2020 को उत्तर प्रदेश में ऑनलाइन स्वरोजगार संगम कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया कहाँ पर? तो यह लखनऊ में किया गया। अगला प्रश्न आपका, प्रवासी राहत मित्र ऐप विकसित किया गया है, तो यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, यूएनडीपी के सहयोग से प्रवासी राहत मित्र ऐप विकसित किया गया है। प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि प्रवासी राहत मित्र ऐप किस प्रदेश द्वारा विकसित किया गया है, तो ये आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश राज्य द्वारा। नेक्स्ट आपका, मुख्यमंत्री ने राजस्व विभाग के राहत आयुक्त कार्यालय द्वारा तैयार किए गए प्रवासी राहत मित्र ऐप का लोकार्पण कब किया गया? तो यह 8 मई 2020 को। अगला प्रश्न आपका, मार्च 2020 में मिशन विकास काशी प्रयागराज नया भारत नया उत्तर प्रदेश कार्यक्रम आयोजित किया गया कहाँ पर? तो यह वाराणसी में आयोजित किया गया। अगला प्रश्न आपका, 29 फरवरी 2020 को बृहद सामाजिक अधिकारिता शिविर का आयोजन किया गया कहाँ पर? तो यह प्रयागराज में किया गया। और नेक्स्ट है आपका, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे गुजरेगा, तो यह आपके चित्रकूट, बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालौन, औरैया तथा इटावा से होकर के बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे गुजरेगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, जो है आपका पूछा जा सकता है कि किन किन जिलों से होकर के उत्तर बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे गुजरेगा। चित्रकूट, बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालौन, औरैया तथा इटावा से होकर के यह गुजरेगा। और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की लंबाई कितनी है? तो दो सौ छियानवे किलोमीटर बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की लंबाई है। नेक्स्ट है आपका 29 फरवरी 2020 को चित्रकूट में बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का शिलान्यास किया गया किसके द्वारा? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा चित्रकूट में बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का शिलान्यास किया गया। नेक्स्ट है नमामि गंगे मिशन के अंतर्गत पाँच दिवसीय गंगा यात्रा का आयोजन किया गया। तो यह 27 से लेकर 31 जनवरी 2020 के मध्य नमामि गंगे मिशन पाँच दिवसीय गंगा यात्रा का आयोजन किया गया। अगला प्रश्न आपका 27 जनवरी 2020 को गंगा यात्रा का शुभारंभ किया गया। तो यह बिजनौर से शुरू किया गया था गंगा यात्रा। और अगला प्रश्न है आपका सातवीं Commonwealth Parliamentary Association India regional conference का आयोजन किया गया कब? तो यह 15 से 19 जनवरी 2020 के मध्य लखनऊ में जो है सातवीं Commonwealth Parliamentary Association India regional conference का आयोजन किया गया। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश भूगर्भ जल प्रबंधन एवं नियमन नियमावली 2020 के प्रख्यापन को मंजूरी प्रदान की गई कब? तो यह 11 फरवरी 2020 को मंजूरी प्रदान की गई। अगला प्रश्न आपका 5 से 9 फरवरी 2020 के मध्य डिफेंस एक्सपो 2020 का ग्यारहवां संस्करण का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो लखनऊ में किया गया। और अगला प्रश्न आपका समन योजना 2020 का उद्देश्य है, तो इसका उद्देश्य है अनाधिकृत निर्माण की प्रवृत्ति को रोकना। याद रखिएगा समन योजना 2020 का उद्देश्य क्या है? तो अनाधिकृत निर्माण की प्रवृत्ति को रोकना इसका उद्देश्य है। और अगला प्रश्न आपका 13 जनवरी 2020 को उत्तर प्रदेश मंत्रिपरिषद द्वारा राजस्व अभिलेखों में घाघरा नदी का नाम परिवर्तित करने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई। इस नदी का नया नाम क्या होगा? तो घाघरा नदी का नया नाम जो है सरयू नदी होगा। नेक्स्ट है जनपद गोंडा के पसका संकूर क्षेत्र में स्थित ग्राम चंदापुर किटौली से रेवलगंज बिहार तक घाघरा नदी को जाना जाएगा किस नाम से? तो यह सरयू के नाम से अब जाना जाएगा। और अगला प्रश्न आपका 13 जनवरी 2020 को उत्तर प्रदेश में कमिश्नर प्रणाली लागू करने की घोषणा की गई। यह लागू की जाएगी तो यह लखनऊ और गौतम बुद्ध नगर जनपद में लागू किया जाएगा कमिश्नर प्रणाली। इंपॉर्टेंट है, यह पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आपका गोरखपुर महोत्सव 2020 का आयोजन किया गया, तो यह 11 से 14 जनवरी 2020 के मध्य गोरखपुर महोत्सव का आयोजन किया गया। नेक्स्ट आपका 11 जनवरी 2020 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा हुनर हाट का आयोजन किया गया, तो यह अवध शिल्पग्राम लखनऊ में आयोजित किया गया। नेक्स्ट आपका 30 दिसंबर 2019 को उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम द्वारा महिलाओं की सुरक्षा हेतु शुरू की गई हेल्पलाइन सेवा क्या है? तो यह है दामिनी। नेक्स्ट है आपका 25 दिसंबर 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अटल बिहारी चिकित्सा विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश का शिलान्यास किया कहाँ पर? तो यह लखनऊ में। याद रखिएगा, अटल बिहारी चिकित्सा विश्वविद्यालय कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो यह लखनऊ में जो है बनाया जा रहा है। इसका शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 25 दिसंबर 2019 को किया गया है। और अगला प्रश्न आपका 14 दिसंबर 2019 को राष्ट्रीय गंगा परिषद की प्रथम बैठक आयोजित की गई कहाँ पर? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह, कानपुर में यह आयोजित की गई। राष्ट्रीय गंगा परिषद की प्रथम बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो कानपुर में। नेक्स्ट आपका राष्ट्रीय गंगा परिषद की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई। नेक्स्ट है नोएडा इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट जेवर का विकास किया जा रहा है, तो यह ज्यूरिख एयरपोर्ट इंटरनेशनल द्वारा इसका विकास किया जा रहा है। तो Jewar sorry Noida international greenfield airport Jewar का विकास किसके द्वारा किया जा रहा है? तो ज्यूरिख एयरपोर्ट इंटरनेशनल के द्वारा किया जा रहा है। नेक्स्ट आपका सर्वाधिक खरीद के लिए सुपर बायर स्टेट के राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया किसे? तो उत्तर प्रदेश को। और अगला प्रश्न आपका पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की 25 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया गया, तो यह लोक भवन परिसर लखनऊ में अनावरण किया गया है। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा उत्तर प्रदेश में सातवीं आर्थिक गणना का शुभारंभ किया गया, तो यह 26 दिसंबर 2019 को। और अगला प्रश्न आपका उत्तर प्रदेश राज्य का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र स्थापित किया जाएगा कहाँ पर? तो यह महाराजगंज जिले में स्थापित किया जाएगा उत्तर प्रदेश राज्य का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र। नेक्स्ट आपका राज्य में स्थापित होने वाला पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र कौन सा है? तो यह है जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र। और अगला प्रश्न आपका देश का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र स्थापित है कहाँ पर? तो यह हरियाणा के पिंजौर में स्थापित है। याद रखिएगा, यदि देश का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र पूछा जाएगा कहाँ स्थापित है, तो यह आपका हरियाणा के पिंजौर में स्थापित है। और यदि पूछा जाएगा कि उत्तर प्रदेश का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र कहाँ स्थापित किया जा रहा है, तो वह महाराजगंज जिले में स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट आपका ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए देश का पहला विश्वविद्यालय खोला गया, तो यह कुशीनगर में खोला गया है। ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए देश का पहला यूनिवर्सिटी यह कुशीनगर जनपद में खोला गया है। नेक्स्ट आपका सात फोर्टी सेवनवीं सॉरी सैंतालीसवीं all India police science congress का आयोजन किया गया, तो यह 29 नवंबर 2019 को लखनऊ में सैंतालीसवीं all India police science congress का आयोजन किया गया है।
अगला प्रश्न आपका, 4 नवंबर 2019 को प्रथम राष्ट्रीय रेरा कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया, तो लखनऊ में आयोजित किया गया। और अगला प्रश्न आपका, प्रदेश में पुलिस फोरेंसिक यूनिवर्सिटी की स्थापना प्रस्तावित है, तो यह लखनऊ में प्रस्तावित है। और अगला क्वेश्चन है, 26 अक्टूबर 2019 को विभिन्न आपात सेवा नंबरों जैसे कि 102, 108, 1090, 181, 1076 द्वारा संचालित सेवाओं को एकीकृत करके प्रारंभ की गई नई आपात सेवा नंबर क्या है? तो वह है आपका एकीकृत आपात सेवा 112। तो 102, 108 और 1090, 181, 1076 इन सभी आपात नंबर को जो है एकीकृत करके 112 कर दिया गया है, तो ये जो है याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका 26 अक्टूबर 2019 को मुख्यमंत्री द्वारा वरिष्ठ नागरिकों की सुरक्षा के लिए शुरू की गई पहल क्या है? तो यह है सवेरा नाम से पहल शुरू की गई है। नेक्स्ट है आपका दीपोत्सव 2019 के अवसर पर छः लाख ग्यारह हजार दीप प्रज्वलित करके Guinness book of world record बनाया गया है, कहाँ पर? तो यह अयोध्या में बनाया गया है। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा the million farmers school 3.1 किसान पाठशाला के पांचवें संस्करण का शुभारंभ किया गया, तो यह 21 अक्टूबर 2019 को। नेक्स्ट आपका वह कार्यक्रम जिसके तहत किसानों की आमदनी बढ़ाने हेतु जागरूकता कार्यशालाएँ संचालित की जाती हैं, तो वह है द मिलियन फार्मर्स स्कूल, इसको किसान पाठशाला कहा जाता है। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ऑर्गेनिक मैटर मिशन 2025 का शुभारंभ किया गया, तो 21 अक्टूबर 2019 को। अगला क्वेश्चन है आपका 18 सितंबर 2019 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ तथा केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान द्वारा बायोफ्यूल प्लांट का शिलान्यास किया गया, कहां पर? तो यह गोरखपुर में शिलान्यास किया गया है। और अगला क्वेश्चन है 18 सितंबर 2019 को इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के बॉटलिंग प्लांट का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो यह गोरखपुर में किया गया है। नेक्स्ट है खरीफ विपणन वर्ष 2020-21 में कॉमन श्रेणी के धान हेतु निर्धारित समर्थन मूल्य कितना है? तो यह अठारह सौ अड़सठ रुपये प्रति क्विंटल। नेक्स्ट आपका लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के अवसर पर प्रदेश के सभी जनपदों में रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया गया, कब? तो यह 31 अक्टूबर 2019 को। और नेक्स्ट है आपका वह कोष जिसकी स्थापना व कार्यान्वयन हेतु 22 अक्टूबर 2019 को राज्य मंत्रिपरिषद ने उत्तर प्रदेश मत्स्य विकास एवं नियंत्रण नियमावली 2019 को प्रख्यापित किए जाने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की, तो वह है मत्स्य पालक कल्याण कोष। अगला प्रश्न आपका 4 अक्टूबर 2019 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा आईआरसीटीसी द्वारा संचालित देश की प्रथम कारपोरेट ट्रेन लखनऊ जंक्शन से नई दिल्ली तेजस एक्सप्रेस को झंडी दिखाकर रवाना किया गया, तो यह लखनऊ से।
नेक्स्ट आपका 20 से 22 सितंबर 2019 तक अंतर्राष्ट्रीय रामायण महोत्सव 2019 का आयोजन किया गया कहाँ पर? तो यह लखनऊ में आयोजित किया गया। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय रामायण महोत्सव 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? तो लखनऊ में आयोजित किया गया। अगला प्रश्न आपका 14 सितंबर 2019 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कामदगिरी परिक्रमा मार्ग से लक्ष्मण हिल को जोड़ने वाले दो सौ छप्पन मीटर लंबे राज्य के पहले रोपवे का उद्घाटन किया गया कहाँ? तो यह चित्रकूट में किया गया है। तो ये भी जो है आपसे पूछा जा सकता है कि प्रदेश का पहला रोपवे जो है कहाँ बनाया गया है? तो यह चित्रकूट में बनाया गया है। कितनी लंबाई है इसकी? तो दो सौ छप्पन मीटर लंबा है यह। नेक्स्ट है आपका 16 अगस्त 2019 को पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की पहली पुण्यतिथि पर की गई घोषणा के तहत लखनऊ का हजरतगंज चौराहा अब इस नाम से जाना जाएगा। तो हजरतगंज चौराहा जो है अब अटल चौक के नाम से जाना जाएगा। नेक्स्ट है आपका अगस्त 2019 में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इस नए विभाग के गठन का निर्णय लिया गया है। तो जल शक्ति विभाग के गठन का निर्णय लिया गया है। नेक्स्ट है आपका जल शक्ति विभाग का गठन करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो यह है आपका उत्तर प्रदेश। जल शक्ति विभाग का गठन करने वाला देश का पहला राज्य जो बन गया है वह उत्तर प्रदेश बन गया है। नेक्स्ट है आपका देश के सर्वाधिक सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम एम एस एम ई है, तो यह आपका उत्तर प्रदेश में है। देश के सर्वाधिक सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम आपके उत्तर प्रदेश में है। और अगला क्वेश्चन है आपका राष्ट्रीय पुलिस विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा कहाँ पर? तो यह ग्रेटर नोएडा में स्थापित किया जाएगा राष्ट्रीय पुलिस विश्वविद्यालय। तो दोस्तों जो है ये था आपका अगस्त 2019 से लेकर के अगस्त 2020 तक के महत्वपूर्ण उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर्स, जो कि आगामी होने वाले exam R O A R O जो कि आपका 20 सितंबर को जो है आपका एग्जाम होने वाला है, उसका एडमिट कार्ड भी आ गया है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग डाउनलोड कर लिए होंगे वो एडमिट कार्ड। और UPPCS दोनों के लिए जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।